आज सुप्रीम कोर्ट ने डीएमके की अपीजमेंट पॉलिटिक्स को खारिज कर दिया है और सुप्रीम कोर्ट ने तमिलनाडु में आरएसएस को अपना रूट मार्च करने का आदेश दे दिया है। अब आरएसएस तमिलनाडु में अपना रूट मार्च करेंगे, अब उनको कोई रोक नहीं है। डीएमके की सरकार हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट आई थी। हाई कोर्ट ने भी कहा था कि ठीक है, आरएसएस को फ्लैग मार्च करने दीजिए, आरएसएस को अपना रूट मार्च करने दीजिए, जो वो रूटीन में करते हैं उनको करने दीजिए, उससे क्या दिक्कत है। लेकिन तमिलनाडु की सरकार ने ये कहा कि इससे लॉ एंड ऑर्डर खराब हो जाएगा। स्वाभाविक सी बात है, लॉ एंड ऑर्डर खराब करने वाला कौन है? लॉ एंड ऑर्डर खराब करने वाला पीएफआई है, जिहादी संगठन है, जो उसके पॉलिटिकल विंग हैं वो हैं, जो फॉरेन फंडेड एनजीओज हैं वो हैं लॉ एंड ऑर्डर को खराब करने वाले। तो डीएमके की सरकार ने पीएफआई को कंट्रोल करने की बजाय, जिहादी संगठनों को कम कंट्रोल करने की बजाय, जो मजहबी उन्माद फैलाते हैं उनको कंट्रोल करने की बजाय सीधे सीधे कह दिया कि हम तो आप रूट मार्च करने नहीं देंगे। और आप जरा दोस्त सोचिए, रूट मार्च को रोकने के लिए डीएमके की सरकार सुप्रीम कोर्ट तक आ गई, करोड़ों रुपए खर्च कर दिया महंगे वकील के ऊपर। भारत का सबसे महंगा वकील डीएमके की सरकार ने हायर किया था। स्वाभाविक सी बात है, वकील की फीस कहां से आई? क्या डीएमके ने अपने पॉलिटिकल पार्टी के फंड से वकील को फीस दिया? नहीं, वकील को फीस तो आम कॉमन मैन का जो टैक्स है वहां से दिया गया। तो टैक्स पेयर के पैसा आरएसएस के रूट मार्च को रोकने के लिए उपयोग किया गया। टैक्स पेयर के पैसे से जिहादियों को बचाने की कोशिश की गई है। टैक्स पेयर का पैसा सुप्रीम कोर्ट में खर्च किया गया वकीलों पे यह कहने के लिए कि नहीं, आरएसएस का रूट मार्च नहीं होना चाहिए। अगर आरएसएस का रूट मार्च रोकने के लिए सरकार आ रही है, इसका मतलब कहीं ना कहीं वो इनडायरेक्टली जो जिहादी संगठन है, जो पत्थरबाजी करते हैं, जो आगजनी करते हैं, जो हिंसा करते हैं, जो सड़क पे आग लगाते हैं, उनके खिलाफ तो नहीं उपयोग किया गया। अगर डीएमके की सरकार को ये पता है कि आरएसएस के रूट मार्च के बाद हिंसा हो सकती है, तो डीएमके की सरकार को ये भी पता होगा कि आरएसएस के रूट मार्च में हिंसा कौन करेगा। कौन सा ऐसा संगठन है तमिलनाडु में जो आरएसएस के रूट मार्च के बाद हिंसा करने वाला है? ये सरकार को पता होगा। अगर सरकार को पता है तो डीएमके की सरकार को ये भी बताना चाहिए कि उनके खिलाफ क्या कार्रवाई हुई। जो तमिलनाडु के अंदर जिहादी संगठन जगह-जगह अपना पूरा पैठ बना चुके हैं, जो तमिलनाडु के अंदर जिहादी संगठन संगठनों ने जगह-जगह अपनी पूरा ग्रुप बना लिया है, अपना पूरा सेटअप तैयार कर लिया है, पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार किया है, उनको तोड़ने के लिए डीएमके की सरकार ने क्या काम किया?
मैं आप लोगों से निवेदन करता हूं, इसको आप गहराई से सोचिए। सुप्रीम कोर्ट में लड़ती हैं दो पॉलिटिकल पार्टियां, लेकिन उनका जो फीस होती है वकीलों की वो करोड़ों रुपए, वो आप लोगों के टैक्स पैस-, टैक्स के पैसे से दिया जाता है। यहाँ पे जो डीएमके की सरकार ने करोड़ों रुपए खर्च कर दिए आरएसएस का रूट मार्च रोकने के लिए, वो डीएमके ने अपने पार्टी से नहीं दिया है, वो आप ही का टैक्स का पैसा है जिसको दिया गया है वकील को। और सबसे बड़ी बात ये, अभी तक डीएमके ने ये नहीं बताया कि आरएसएस के रूट मार्च के बाद कौन ऐसा व्यक्ति था जो वहां आगजनी करने वाला था, कौन था जो वहां बम फोड़ने वाला था, कौन था वहां जो पत्थरबाजी करने वाला था, कौन सा ऐसा संगठन है जो पूरे लॉ एंड ऑर्डर को खराब करने वाला है। क्या डीएमके अब जिहादी संगठनों के दबाव में आ चुकी है? क्या डीएमके सरकार, तमिलनाडु की डीएमके सरकार पूरी तरीके से सरेंडर, सरेंडर कर चुकी है वहां के माओ, जो वहां पे अलगाववादी संगठन है, जो वहां पे भारत को तोड़ने वाले संगठन, उनके दबाव में आ चुकी है? क्या डीएमके की सरकार पूरी तरीके से अपना हथियार डाल चुकी है? आखिर वोट के चक्कर में हम कहां तक जा रहे हैं? वोट बैंक की पॉलिटिक्स में आरएसएस जैसे राष्ट्रवादी संगठन के रूट मार्च को रोकना और वोट के चक्कर में जिहादी संगठनों का बचाव करना, ये आपको समझना पड़ेगा, आपको तय करना पड़ेगा। आज हमारे तमिलनाडु में तमिल कल्चर को बहुत बड़ा खतरा है ऐसे जिहादी संगठनों से। आज हमारी तमिल भाषा को बहुत बड़ा खतरा है जिहादी संगठनों से। तमिल भाषा तमिलनाडु में कमज़ोर की जा रही है, वहाँ पे इंग्लिश और उर्दू को थोपा जा रहा है, तमिल कल्चर को कमज़ोर किया जा रहा है। वहाँ पे मिशनरीज अपना पूरा पैठ बना चुकी हैं तमिलनाडु में। तमिलनाडु की डेमोग्राफी पूरी बदली जा रही है। तमिलनाडु में पूरी तरीके से conversion का खेल चल रहा है। तमिलनाडु की सरकार conversion के खिलाफ तो कोई कानून नहीं बना रही है। तमिलनाडु सर conversion रोकने के लिए सुप्रीम कोर्ट नहीं आ रही है। तमिलनाडु किसी जिहादी संगठन को बैन नहीं कर रही है। जिहादी संगठनों के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट नहीं आ रही है। आ रही है किसके खिलाफ? आरएसएस के खिलाफ। इसका मतलब आरएसएस कोई अच्छा काम कर रहा है वहां पे, तभी तो सरकार उसके खिलाफ हो गई है। मैं सरकार से निवेदन करता हूं, माननीय मुख्यमंत्री से निवेदन करता हूं, तमिलनाडु के मुख्यमंत्री जी से हाथ जोड़ के निवेदन करता हूं, आपने संविधान की शपथ लिया है, उस शपथ में क्या कहा है आपने? आपने कहा है हम भारतीय कल्चर को बचाएंगे, शांति स्थापित करेंगे, संविधान के अनुसार कार्य करेंगे। लेकिन दुर्भाग्यवश आप जिहादियों की कमर नहीं तोड़ रहे। जब तक आप जिहादियों की नहीं कमर तोड़ेंगे, पीएफआई की नहीं कमर तोड़ेंगे, अलगाववादी संगठनों की कमर नहीं तोड़ेंगे, तब तक आप तमिल की जनता के हित में काम कैसे करेंगे? कैसे आप तमिल कल्चर को बचाएंगे? कैसे आप तमिल लिटरेचर को बचाएंगे? कैसे आप तमिल लैंग्वेज को बचाएंगे?
तमिलनाडु में खतरा आरएसएस से नहीं है। आरएसएस तो वहाँ तमिल कल्चर को बचाना चाहता है, आरएसएस वहाँ तमिल लैंग्वेज को बचाना चाहता है, आरएसएस वहाँ पे तमिल जो हज़ारों साल पुरानी तमिल ट्रेडिशन उसको बचाना चाहता है। खतरा है मिशनरियों से और जिहादियों से। दुर्भाग्यवश तमिलनाडु के मुख्यमंत्री न मिशनरियों के खिलाफ कोई काम कर रहे हैं, न जिहादियों के खिलाफ कोई काम कर रहे हैं, न धर्मांतरण जो करा रहे हैं संगठन उनके खिलाफ कोई काम कर रहे हैं, जो वहाँ हिंसा भड़का रहे हैं उनके खिलाफ कोई काम कर रहे हैं, जो वहाँ पे फॉरेन फंडिंग आ रही है पूरे तमिलनाडु में उनके खिलाफ काम कर रहे हैं, जो तमिलनाडु में जगह जगह इलीगल चर्च बन रहे हैं उनके खिलाफ तमिलनाडु की सरकार कोई काम नहीं कर रही है, जो तमिलनाडु में जगह जगह मज़ारें बन रही हैं तमिलनाडु की सरकार उनके खिलाफ कोई काम नहीं कर रही है, पूरे तमिलनाडु में जगह जगह दरगाहें बन रही हैं तमिलनाडु सरकार उनके खिलाफ कोई काम नहीं कर रही है, तमिलनाडु में जगह जगह पक्का कब्रिस्तान बनाया जा रहा है तमिलनाडु की सरकार उनके खिलाफ कोई काम नहीं कर रही है। लेकिन क्या कर रही है? आरएसएस को रोकने के लिए सुप्रीम कोर्ट आई। मैं सुप्रीम कोर्ट का धन्यवाद करता हूं। आज सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया आरएसएस का फ्लैग मार्च होगा, उसमें कोई रोक नहीं है। जो तमिलनाडु की सरकार यहाँ आई है वो गलत आई है, जो हाई कोर्ट का आदेश है बिल्कुल ठीक है, हाई कोर्ट ने ठीक कहा था आरएसएस को फ्लैग मार्च निकालने देना चाहिए, और आज सुप्रीम कोर्ट ने उस पर मुहर लगा दिया है। मैं आप लोगों से निवेदन करता हूँ, आप तमिलनाडु के हैं या तमिलनाडु के बाहर के रहने वाले हैं, बात भारतीय संस्कृति की है, बात भारतीय सभ्यता की है, बात भारतीय मूल्यों की है। बहुत बड़ा खतरा है हमारे तमिलनाडु पे। आइए हम सब लोग मिलके तमिल कल्चर को बचाएं, तमिल ट्रेडिशन को बचाएं, तमिल लैंग्वेज को बचाएं, और जो वहाँ मिशनरी और जिहादी तमिलनाडु में घुस चुके हैं उन सबको हम सब मिलके भगाएं।